अगर आप भी जोड़ों के दर्द से परेशान रहते हो, कमर के दर्द ने, घुटने के दर्द ने, कंधे के दर्द ने परेशान कर रखा है, मांसपेशियों में जकड़न आ गई है और पूरी सर्दियां कभी खांसी हो जाती है, कभी जुकाम हो जाता है, सीने में कफ जम जाता है, जकड़ जाती है छाती बिल्कुल, इस तरह की प्रॉब्लम है तो आज का ये जो नुस्खा है दोस्तों आपके लिए बिल्कुल परफेक्ट है और 100% इफेक्टिव नुस्खा है। आप इसे 7 दिन पी के देखिए, आपको पूरी सर्दियां खांसी जुकाम नहीं होगा और जोड़ों के दर्द में काफ़ी राहत आपको महसूस होगी। पूरी सर्दियां आपकी आराम से निकल जाएंगी। सर्दियों में आप पेन किलर खाने से बच जाएंगे। तो फिर चलिए इस नुस्खे को बनाना शुरू करते हैं।
सभी को नमस्ते दोस्तों, कैसे हैं आप सब। आप आए हैं Kitchen Shala में और Kitchen Shala में आपका बहुत बहुत स्वागत है।
ये देखिए दोस्तों, ये मैंने काली मिर्च ली है। काली मिर्च हमारे सभी के घर में होती है क्योंकि इनको हम खाना बनाने में भी यूज़ करते हैं। ये जो काली मिर्च होती है ना, गर्म तासीर की होती है और सर्दी खांसी जुकाम से तो आप सभी जानते हैं ये हमें बचा के रखती हैं। छाती में जो बलगम वगैरह जम जाता है उसको भी निकालने का काम करती हैं। लेकिन ये जोड़ों के दर्द में भी बहुत ज़्यादा फायदेमंद होती हैं क्योंकि गर्म तासीर की होती हैं और सर्दियों में हमने गर्म तासीर की चीज़ें ही लेनी चाहिए। अब देखना ये है कि हमने ये लेनी कितनी है। अभी सर्दियां हैं तो आप 8-10 काली मिर्च ले लीजिए और गर्मियां हों तो बस आप 3-4 ही लीजिए क्योंकि गर्मी में ये गर्म तासीर की होती है तो कम लेनी चाहिए। सर्दी हैं तो हम 8 से 10 काली मिर्च ले लेंगे और इनको हम कूट लेंगे। आपने साबुत काली मिर्च ही लेनी है, काली मिर्च का पाउडर नहीं लेना है क्योंकि जो भी मार्केट में पाउडर वगैरह आते हैं बहुत सारी मिलावट आती है। तो आप ओरिजिनल वाली काली मिर्च लीजिए और उन्हें ही कूट लीजिए। ये देखिए इस तरह मैंने इसको कूट लिया है और इसमें ये 1 गिलास हम दूध डालेंगे। अब ये दूसरी चीज़ लेंगे हम अदरक। ये जो अदरक है दोस्तों, ये भी हमें सर्दी खांसी जुकाम से दूर रखता है
और जोड़ों के दर्द को कम करने के लिए भी ये बेहद फायदेमंद होता है।
तो आपने अदरक कितना लेना है, बस 1 इंच अदरक का टुकड़ा ले लीजिए। मैं यहाँ आपको 1 गिलास दूध के हिसाब से बता रही हूँ। तो बस आप 1 इंच अदरक का टुकड़ा लीजिए। इसे या तो आप ग्रेट करके डाल सकते हैं कद्दूकस करके, या फिर आप इसे सिंपल सी बात है कूट लीजिए। कूट के या ग्रेट करके डालेंगे ना तो इसका पूरा फ़ायदा मिलता है। इसका सारा फ्लेवर फिर दूध में, चाय में आ जाता है। तो ये देखिए इसको मैंने इस तरह से कूट लिया है। इसको भी मैं इस पतीले में डाल देती हूँ। इसको हम उबाल लेंगे, जैसे चाय बनाते हैं ना वैसे ही आपने उबाल लेना है। 3-4 उबाल इसमें आने देंगे, कोई हमने इसको बहुत ज़्यादा गाढ़ा नहीं करना है, बस जैसे चाय बनाते हैं वैसे ही उबाल लेना है।
दोस्तों, कुछ लोग ऐसे होते हैं जिनको दूध डाइजेस्ट नहीं होता, दूध हजम नहीं होता और दूध पीते ही गैस बन जाती है, पेट फूल जाता है। तो इसमें हम ये दो इलायची डालेंगे। ये देखिए मैंने तोड़ ली हैं और ये दो इलायची इसमें डाल देंगे और एक दो उबाल इसमें आने देंगे। इलायची डालने से क्या होता है, इलायची डालने से दूध का फ्लेवर भी बहुत टेस्टी हो जाएगा और इलायची डाइजेशन सिस्टम को इम्प्रूव करती है। दूध पीने के बाद जो गैस बनती है ना, वो नहीं बनेगी और बहुत अच्छा आपको लगेगा ये दूध पी के। दूध को मीठा करने के लिए मैं यहाँ ये मोटे वाली मिश्री डालूंगी। ये जो मिश्री होती है ना दोस्तों, ये काफ़ी अच्छी होती है, चीनी नहीं डालनी चाहिए। ये खून की कमी को भी पूरा करती है और आंखों की रोशनी को भी बढ़ाने में बहुत फ़ायदेमंद होती है। और जो चीनी होती है वो सेहत के लिए नुकसानदायक होती है। अगर आप चीनी के टाइप का कुछ डालना चाहते हैं तो आप मिश्री को कूट के डाल लीजिए या फिर आप इसमें थोड़ा गुड़ डाल सकते हैं। लेकिन गुड़ को हम उबलते हुए दूध में नहीं डाल सकते क्योंकि दूध फट जाएगा। गुड़ अगर डालना है तो गैस को ऑफ करने के बाद डालें और अगर आप शुगर के पेशेंट हैं तो गुड़ शक्कर कुछ ना डालें।
ये मैंने एक चम्मच मिश्री डाल दी है।
ये हमारा दूध बनके तैयार हो गया दोस्तों। ये बहुत लाभदायक है और बहुत टेस्टी है। आपने इसको रात को सोने से आधा या एक घंटा पहले पी लेना दोस्तों। कम से कम आप सात दिन इस तरह से दूध बना के ज़रूर पी के देखिए। आपको सर्दी, खांसी, जुकाम और जोड़ों का दर्द पूरी सर्दियां नहीं होगा, ये मेरी पूरी गारंटी है। और आप इस तरह का दूध बना के पूरी सर्दियां भी पी सकते हैं क्योंकि गर्मियों में तो काली मिर्च गर्मी कर जाती है, सर्दियों में इसका फ़ायदा ही फ़ायदा है। ये बहुत ही फ़ायदेमंद लाभदायक दूध है। और ये दूध हमारा अब तैयार हो गया है, इसमें दो तीन उबाल आ चुके हैं। तो इसको हम एक गिलास में छान लेंगे। और ये जो काली मिर्च और अदरक बचा हुआ ना दोस्तों, इसको भी आप चाय बनाते टाइम डाल सकते हैं और बहुत टेस्टी चाय बनेगी। और ये जो दूध बना है ना, ये बहुत ही Healthydoodh है दोस्तों।
इन सर्दियों में आप इस तरह से दूध बना के पीना, पूरी सर्दियां खांसी, जुकाम, बुखार और जोड़ों का दर्द आपके पास भी नहीं आएगा। पूरी सर्दियां आप स्वस्थ रहोगे। आज की जानकारी इतनी थी दोस्तों। अगर पसंद आई हो तो एक लाइक ज़रूर करना,
चैनल को सब्सक्राइब कर लेना। जल्दी मिलते हैं नए वीडियो में, तब तक के लिए take care, bye bye, thank you.